इन दोस्तों, स्वागत है आपका शिक्षा कंपटीशन क्लासेस में। दोस्तों आज की इस video में हम Mp police Bharti 2020 की बात करेंगे। दोस्तों जब से न्यूज़पेपर में ये आया है कि जो अभ्यर्थी मध्य प्रदेश पुलिस की तैयारी कर रहे हैं उनको थानों में प्रशिक्षण दिया जाएगा, तो दो क्वेश्चन दोस्तों प्रमुख बन गए। पहला क्वेश्चन ये कि क्या मध्य प्रदेश पुलिस के फिजिकल में बदलाव कर दिया गया, और दोस्तों दूसरा क्वेश्चन ये बन गया कि जो अभ्यर्थी थानों में प्रशिक्षण करेगा क्या उनको बोनस अंक मिलेगा। कुछ ऐसा ही दोस्तों इस न्यूज़पेपर में लिखा है कि आपका फिजिकल पाँच इवेंट में होगा और दोस्तों जो प्रशिक्षण करेगा थानों में उनको दोस्तों प्राथमिकता दी जाएगी। वहीं से दोस्तों दो क्वेश्चन प्रमुख बन गए कि क्या फिजिकल में बदलाव कर दिया गया या तो दोस्तों बोनस अंक मिलेगा जो थानों में प्रशिक्षण करेंगे। दोस्तों इस video में इसी के बारे में आपको पूरी जानकारी डिटेल से देंगे कि आखिर क्या है ये थाने के प्रशिक्षण की स्कीम। उसके पहले दोस्तों आपको एक महत्वपूर्ण सूचना बता दें कि अगर आप M P S I, M P constable और दोस्तों अगर आप एमपीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं और आपने अभी तक परीक्षा ऐप्स को डाउनलोड नहीं किया है तो हम video के नीचे लिंक दे देंगे, दोस्तों आप परीक्षा ऐप्स को डाउनलोड कर लें। दोस्तों इस ऐप की खासियत यह है कि जिस लेवल के question MPPSC, MP constable, MPSI में पूछे जाते हैं उसी लेवल का दोस्तों टेस्ट सीरीज उपलब्ध कराया जाता है। दोस्तों इसका एनालिसिस हमने कर लिया है, इसलिए दोस्तों आप परीक्षा ऐप्स को डाउनलोड कर लें। और दोस्तों सबसे बड़ी इसकी खासियत हम आपको ये बता दें कि जितने भी क्वेश्चन बनते हैं MPSI, MP constable, MPPSC में, यानी जो दोस्तों पुराने पेपर में आए हुए क्वेश्चन को भी दोस्तों टेस्ट सीरीज में कवर कराया जाता है। और दोस्तों एक आपको छूट मिलेगी, अगर दोस्तों आप यहाँ से टेस्ट सीरीज लेते हैं तो आपको चालीस परसेंट की छूट मिलेगी। अगर दोस्तों आप मेरा कूपन कोड SHIKSHA40 S S H I K S H A चालीस को दोस्तों अगर आप यूज करते हैं दोस्तों आपको चालीस परसेंट का छूट भी मिलेगा। तो video को नीचे दोस्तों लिंक मिल जाएगा परीक्षा ऐप्स का, तो आप परीक्षा ऐप्स को डाउनलोड कर लें और टेस्ट दे के देखें दोस्तों आप में बहुत सुधार आएगा। अब चलिए दोस्तों आपको इस भर्ती प्रक्रिया के बारे में बताते हैं कि जो पुलिस विभाग ने दोस्तों स्कीम निकाली है कि जो अभ्यर्थी Mp police की तैयारी कर रहे हैं उनको थानों में प्रशिक्षण दिया जाएगा। दोस्तों देख लीजिए, ये रीवा जिले के थाना की बात कर रहा हूं जबा की। दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए, पुलिस में भर्ती इच्छुक युवाओं को उनतीस दिसंबर को प्रशिक्षण जबा थाना में। दोस्तों इसमें यह बताया जा रहा है कि जो जो अभ्यर्थी Mp police की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों जबा थाना के अंतर्गत की खबर है। दोस्तों आप देख लीजिए, पुलिस अनुभाग डभौरा के अंतर्गत जबा, पनवार, अतरैला और डभौरा थाना के लिए युवाओं से आईजी ने दोस्तों ये निर्देश निकाला है कि दोस्तों उनतीस दिसंबर को, और दोस्तों दिन है रविवार, उस दिन दोस्तों इनको प्रशिक्षण दिया जाएगा Mp police भर्ती के लिए। और दोस्तों इसमें यह लिखा है कि अभ्यर्थी इसके पहले उनतीस दिसंबर के पहले दोस्तों अपना ऑनलाइन सॉरी दोस्तों अपना मोबाइल नंबर ले जाकर रजिस्टर करवा दें थाने में, जिससे दोस्तों उन्हीं अभ्यर्थियों को दोस्तों उनतीस दिसंबर को प्रशिक्षण दिया जाएगा। अब दोस्तों इसमें और नीचे आप आएंगे तो आप सबसे पहले देख लीजिए कि अट्ठाईस दिसंबर तक आपका पंजीयन है, वही मोबाइल नंबर आपको और नाम ले जाके लिखाना है। और दोस्तों इसमें और आएंगे तो आप देख लीजिए, जो मैं फिजिकल की बदलाव की बात कर रहा था कि पुलिस भर्ती में जो भी मापदंड जैसे दौड़, कूद, ऊंची कूद और दोस्तों लंबी कूद, ऊंची कूद और गोला फेंक। दोस्तों यही एक सवाल बन जाता है कि मध्य प्रदेश पुलिस में पहले ऊंची कूद नहीं होती थी, सिर्फ तीन इवेंट होते थे। आपकी दौड़ होती थी दोस्तों 800 मीटर की और दोस्तों आपकी लंबी कूद होती थी और दोस्तों गोला फेंक होती थी मेल फीमेल दोनों अभ्यर्थियों के लिए। दोस्तों ऐसे आपको हम बता दें कि अगर MP police के फिजिकल में क्या क्या होता है आपको नहीं पता है तो video के नीचे भी लिंक मिल जाएगा, या तो दोस्तों जैसे ये video समाप्त होगा तो आपके स्क्रीन के ऊपर आ जाएगा कि इसके फिजिकल में क्या क्या होता है, कट ऑफ कितना जाता है, सिलेबस क्या है, तो आप उस video को देख लीजिएगा। जैसे ही video समाप्त होगा तो आपकी स्क्रीन के ऊपर आ जाएगा, तो आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो पहले दोस्तों सिर्फ तीन इवेंट ही होते थे और इसमें दोस्तों चार इवेंट लिखा है और आज लिखा है। दोस्तों मन में सवाल आया कि एक बार पहले न्यूज़पेपर में लिखा था, आया ही था कि पांच इवेंट में आपके फिजिकल होंगे MP police के, जिसमें दोस्तों सौ मीटर की दौड़ और ऊंची कूद जो जोड़ने की बात कही जा रही थी। तो इसलिए दोस्तों अभ्यर्थियों के मन में सवाल बन गया कि क्या MP police की भर्ती में दोस्तों फिजिकल में बदलाव कर दिया गया। और दोस्तों इसमें नीचे आएंगे आप, इसका स्क्रीनशॉट लेके पढ़ लीजिएगा कि पुलिस यहाँ पे दोस्तों देख लीजिए, यह पुलिस भर्ती रीवा जोन के अंतर होनी है, जो भी प्रशिक्षण में भाग लेगा उनको पुलिस विभाग भर्ती में प्राथमिकता दी जाएगी। दोस्तों यहाँ से दूसरा सवाल ये बन गया कि जो अभ्यर्थी थानों में जाके प्रशिक्षण लेंगे क्या उनको बोनस अंक मिलेगा। दोस्तों हम आपको बता दें कि जब तक कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं आती है तब तक दोस्तों इसके बारे में कुछ कहना बहुत मुश्किल है। दोस्तों फिजिकल में बदलाव होना भी मुश्किल है और दोस्तों बोनस अंक मिलना भी मैं आपको बता दूं बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि दोस्तों बोनस अंक अभी भी पुलिस परीक्षा भर्ती परीक्षा में कभी भी बोनस अंक नहीं मिला है। दोस्तों अब भी मिलने की कोई संभावना नहीं है, आप धैर्य रखें, जब तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आता है तब तक दोस्तों इसके बारे में कहना बहुत मुश्किल है। न्यूज़पेपर में दोस्तों कुछ भी आ जाता है, न्यूज़पेपर का ज़्यादा यकीन नहीं करना चाहिए। दोस्तों अगर आपका कोई सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। Is video में टोटल हमें दोस्तों इतनी ही जानकारी देनी थी। बहुत जल्द अगले video.